हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से KAMAL ACADEMIC COACH में। आइए आज फिर से कुछ नया सीखते हैं।
Good morning students. Now we are going to start Hindi literature. Lesson 14. पिता का पत्र पुत्री के नाम। जवाहरलाल नेहरू को सभी जानते हैं। ये हमारे भारत देश के प्रथम प्रधानमंत्री थे। बच्चे इनको चाचा नेहरू कहते थे क्योंकि ये बच्चों को प्यार बहुत करते थे, इसलिए इनका जन्मदिन भी बाल दिवस के रूप में मनाया जाता है। इनकी पुत्री जिनका नाम इंदिरा था, वो भी हमारे देश की प्रथम महिला प्रधानमंत्री थी। वैसे तो जवाहरलाल नेहरू ने इंदिरा को कई पत्र लिखे, जिसमें उन्होंने पृथ्वी के बनने से लेकर दुनिया भर में सभ्यता समाज के अस्तित्व का वर्णन किया। ये पत्र उन्हीं पत्रों की एक कड़ी है। उन्होंने पत्र में लिखा, पुराने ज़माने की सभ्यता का हाल बताने से पहले मैं तुम्हें सभ्यता का अर्थ समझाता हूँ। सभ्यता क्या है? शब्दों के बोलने से तो इसका अर्थ अच्छा करना, सुधारना, जंगली आदतें में अच्छी आदतें पैदा करना। जिस प्रकार आदमी का व्यवहार जानवर जैसा होता है उसे बर्बरता कहते हैं। हम बर्बरता से जितनी दूर रहेंगे उतने ही सभ्य होते जाते हैं। कुछ लोग समझते हैं कि हम सभ्य हैं, वो जंगली हैं, परंतु ऐसा नहीं होता कि जिसके बाद जिसके पास बंदूक है वो निहत्थे आदमी से ज़्यादा मजबूत है या ताकतवर है, चाहे वे सभ्य हों या ना हों। कमज़ोर आदमी उसको नहीं कह सकते कि आप सभ्य हैं, क्योंकि कहीं भी गुस्से में बंदूक ना चला दे, मार दे। कहीं कई साल पहले भी दुनिया के कई मुल्क की लड़ाई हुई थी, खूब खून बहा, कई लोग कन, कई लोग अंधे हो गए, भैया भाइयों के कईयों के अंग भंग हो गए। पेरिस में अपने भाइयों को मारना सभ्यता और समझदारी कहते हैं। तुम कहोगी कि मार काट को तो ये अच्छे आदमी नहीं हैं, परंतु वहाँ बहुत अच्छे आदमी रहते हैं। अब तुम कहोगी सभ्यता का मतलब समझना आसान नहीं है। अच्छी इमारतें, अच्छी तस्वीरें, किताबें दूसरी सभ्यता को की पहचान है, मगर एक भला आदमी जो स्वार्थी नहीं है, सबकी भलाई करता है, दूसरों के साथ मिलकर काम करता है, ये सभ्यता का सबसे बड़ी पहचान है। मिलकर काम करना अकेले काम करने से अच्छा होता है। तो इस पत्र में उन्होंने इंदिरा को जब पत्र लिखा था तो उन्होंने अपनी सभ्यता के बारे में बताया और ये भी बताया कि सभ्यता का अर्थ ये नहीं होता है कि आपने अच्छा बोल लिया, अच्छा कर लिया, अच्छा सुधर लिया, ये और जंगली आदतें नहीं है आपके अंदर, तो ये सभ्यता नहीं। सभ्यता का अर्थ क्या होता है कि सबकी भलाई के लिए यदि हम काम करते हैं, दूसरे के साथ मिलकर काम करते हैं, तो ये हमारी सबसे बड़ी पहचान होती है, यानी कि इंसानियत ही सबसे बड़ी सभ्यता का रूप है। तो हमको अपनी इंसानियत को नहीं छोड़ना चाहिए। ये इस चैप्टर में उन्होंने सब इंदिरा गांधी को पत्र में लिखा है। तो आप इस चैप्टर को अच्छे से रीड करिएगा और शब्द आप अपनी कॉपी में करिएगा। Okay students.